दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, यदि हमारे सिर पे जूं की परेशानी, लीख की परेशानी हो जाती है तो हम जूं को, लीख को किस तरह से जड़ से ख़त्म करें। और बहुत आसानी से आप इसे घर पर बना सकते हैं। सबसे पहले तो आप ये देख लें कि जूं होने का क्या कारण है। दोस्तों, ज़्यादातर स्कूल कॉलेज जाने वाले बच्चों को जूं लीक की समस्या हो ही जाती है और घर में यदि किसी एक को भी जूं होती है दोस्तों तो दूसरे को भी होने का डर रहता है। इसलिए आप लोग सबसे पहले तो प्रिकॉशन ले लें दोस्तों कि कभी भी गीले बालों को नहीं बांधना चाहिए। बाल जब हमारे सूख जाएं उसके बाद ही आप बालों को बांधें और अपने बालों को साफ रखें। ऐसा नहीं कि आप सप्ताह में एक बार हेयर वॉश करें, सप्ताह में दो बार तीन बार हेयर वॉश ज़रूर करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा सिर में पसीना आने से, गंदगी होने के कारण, धूल और चिपचिपापन होने के कारण भी जूं और लीक की समस्या हो जाती है। दूसरों की कंघी, टॉवेल बिल्कुल भी शेयर ना करें। तो चलिए अब देखते हैं इस जूं नाशक तेल को बनाने के लिए क्या करना है। लेमन लेना है, हम सब के घर पर होता है लेमन। और दूसरी चीज़ जो कि मैं यहाँ पर ले रही हूँ दोस्तों, ये है कपूर, जिसे कि इंग्लिश में हम लोग कैम्फर कहते हैं। ये वही कपूर है दोस्तों जिसका इस्तेमाल हम लोग भगवान की पूजा में करते हैं। तो कपूर जलाने वाला कपूर, पूजा में यूज़ करने वाला कैम्फर है। तो आपको यहाँ कपूर की जो गोलियाँ दिख रही ना दोस्तों, दो छोटी सी गोली लेना है आपको और इसे क्रश कर लेना है। सॉफ्ट होता है, बहुत आसानी से आप इसका पाउडर बना सकते हैं। तो दोस्तों, जू और लीक जो होती है हमारे सिर में बहुत तेज़ी से इन्फेक्शन को फैलाती हैं और इससे हमें बहुत ज़्यादा हेयर फॉल भी होने लगता है। इसलिए यदि जू लीक की परेशानी है, समस्या है, तो उसे समय रहते ही क्योर कर लें, नहीं तो हमारे सिर में बहुत ज़्यादा खुजली, डेंड्रफ होने लगता है, बाल हमारे ख़राब होने लगते हैं, हमारे बालों की जड़ों को कमज़ोर कर देती है जू और लीक। इसके अलावा कभी-कभी तुलसी और नीम की पत्तियों को पानी में उबालकर उस पानी से भी हेयर वॉश जरूर करें। दोनों ही कीटनाशक होते हैं। तुलसी एंटीसेप्टिक होती है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। यदि जू ने हमारे सिर पर घाव कर दिया है तो उस घाव को भी रिपेयर करने का काम करती है तुलसी की पत्तियां और नीम की पत्तियां। तो कभी-कभी पंद्रह दिन में एक बार उस पानी से आप हेयर वॉश कर लें तो जू को पनपने नहीं देगा ये पानी। इस बीच मैंने दो कपूर की गोलियां ली हैं, इन्हें इस तरह से फोड़ लिया है। बहुत आसानी से किसी भी भारी चीज़ से आप क्रश करेंगे ना तो टूट जाएगी। साथ ही साथ दोस्तों, नीम और तुलसी की जो पत्तियां होती हैं इसमें एंटी फंगल गुण भी होते हैं, जिसके कारण ये आपके सिर की खुजली को और बालों के गिरने को भी रोकती है। तो इस तरह से कपूर को मैंने यहाँ पर पीस लिया है, इसका पाउडर बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो थोड़ा सा अपने बालों का ध्यान रखें। बालों को बहुत लंबे समय तक, कई लोग सप्ताह में एक बार हेयर वॉश करते हैं, बिल्कुल नहीं। अब तो समर सीजन है दोस्तों, आपको दो से तीन बार हेयर वॉश ज़रूर करना चाहिए। शैम्पू से हेयर वॉश करें, अरीठा, शिकाकई, आंवला, इन तीनों को मिलाकर इस पाउडर को पानी में मिक्स करके आप उससे हेयर वॉश करें। तो आपको अपने बालों का ध्यान रखना है, केयर करना है, ताकि डैंड्रफ रूसी की समस्या ना हो, क्योंकि ये जो समस्याएं बढ़ जाती हैं ना दोस्तों, इससे भी हमारे बाल बहुत ज़्यादा टूटने लगते हैं, बाल हमारे झड़ने लगते हैं।
और आज जो मैं आपको तेल बनाना बता रही हूँ दोस्तों, इसके लिए दो कपूर चाहिए। इस तेल को आप रात भर लगा कर रखें, चाहे तो सुबह आप लोग हेयर वॉश कर सकते हैं। एक ही बार के इस्तेमाल से आपको रिजल्ट दिखने लगेगा कि अरे वाह, हमें जो जूं और लीक के कारण इतनी ज़्यादा खुजली होती थी, उस खुजली से हमें राहत मिली। एक से दो बार के इस्तेमाल से आपको जूं और लीक की समस्या निजात मिल जाएगी, छुटकारा मिल जाएगा और दोबारा आपको जूं होने ही नहीं पाएगी। कभी ऐसा होता है कि फिर से आपको लगता है महीने दो महीने में वापस आप इसे रिपीट कर लें। तो यहाँ पर मैंने नींबू का रस लिया है, नींबू के बीजों को भी मैं अलग कर दूंगी, ये देखिए। तो नींबू का रस लिया है, आ, करीब करीब आधा चम्मच लेना, बहुत ज़्यादा नींबू का रस नहीं लिया जाता, आधा। ये ना सोचे अरे लेमन जूस हमारे बालों को ख़राब करता, बिल्कुल नहीं। विटामिन सी से भरपूर होता है, विटामिन बी होता है और हमारे बालों की सेहत के लिए लेमन जूस बहुत फ़ायदेमंद होता है, केवल आधा चम्मच लें। और जब नींबू के रस को नारियल के तेल के साथ मिक्स करके लगाया जाता है दोस्तों, तो ये हमारे बालों के झड़ने को रोकता है, बालों को मजबूत बनाता है, सिर की खुजली और डैंड्रफ की समस्या भी दूर होती है। बाल हमारे घने होते हैं, बाल हमारे मोटे होते हैं और साथ ही साथ दो मुँहे बाल की समस्या से भी आपको छुटकारा मिलेगा। लेमन जूस का नारियल तेल के साथ इस्तेमाल करने से बालों में चमक आती है, हमारे स्कैल्प के इन्फेक्शन को दूर करता है और आप कह सकते हैं नींबू का रस एक औषधि से कम नहीं है। तो मैंने आधा चम्मच नींबू का रस लिया है, आधा चम्मच मैंने कपूर का पाउडर डाल दिया है। दो कपूर के छोटे गोले थे, स्लैब में भी आता है, स्क्वायर पीस में भी कपूर आता है। आपको केवल आधा चम्मच कपूर के पाउडर का इस्तेमाल करना है और नारियल तेल में आप इसे मिक्स कर लें। थोड़ा सा मिक्स होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, कपूर एकदम अच्छे से मिक्स नहीं होता है, इसलिए चम्मच से मैं इसे दबाती जा रही हूँ और इसमें मिक्स करती जा रही हूँ। तो ये इतनी बढ़िया रेमेडी है दोस्तों, जो कि आपको इस समस्या से बिल्कुल ही छुटकारा दिलाएगी। आप वीक में दो बार चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको खैर पहले बार में ही रिजल्ट मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा जूं और लीक होती ना दोस्तों, तो हमारे त्वचा से खून ले, खून मतलब ऐसा बोलते हैं ना, जूं खून ले लेती है और हमारे बालों को पोषण नहीं मिलता, हमारे बालों का पोषण ले लेती है। मेन मकसद तो ये है, तभी तो बाल टूटते हैं, तो बालों को जूं के कारण पोषण नहीं मिल पाता है, इससे भी हमें बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है। और अब अगली चीज़ हम इसमें डाल रहे हैं नारियल का तेल। तीन चीज़ें ही आपको डालना, आधा चम्मच नींबू का रस, आधा चम्मच कपूर का पाउडर, एक बड़ा चम्मच नारियल का तेल। बाल ज़्यादा बड़े हैं, लंबे हैं, घने हैं तो दो चम्मच नारियल का तेल का इस्तेमाल करें। यहाँ पर मैंने दो चम्मच नारियल का तेल लिया है, कोकोनट ऑयल हम सबके घर पर होता है और इस रेमेडी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। और ये तीनों चीज़ें अब आपकी मिल चुकी हैं। अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस ऑयल से अपने स्कैल्प की मसाज करना है। मसाज करेंगे तो बालों की जड़ों तक के ये रेमेडी, ये जो रस बनाया है, ये जड़ों तक के जाएगा और इससे आपकी जूं और जो लीक होंगी दोस्तों, उनसे आपको तुरंत ही छुटकारा मिलेगा।
तो कपूर जो होता है वो जूं और लीक की समस्या को ख़त्म करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। पुरानी से पुरानी जूं भी निकल जाएगी। कई बार बहुत लंबे समय से कई लोगों को जूं हो जाती है जो कि ठीक नहीं होती है, तो कितने भी समय की जूं हो दोस्तों बिल्कुल ही निकल जाएगी। सुबह उठकर आप लोग हेयर वॉश कर सकते हैं और जूं और लीक की समस्या बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। ऐसा लगता है ठीक नहीं हुई तो एक बार और इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग, कोई इसमें डर नहीं है। और आप चाहें तो इसे थोड़ा ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं ताकि चार पाँच दिन बाद आप वापस इसे रिपीट करें। आप देखेंगे दोस्तों कि आपकी ये समस्या, डेंड्रफ की समस्या भी बिल्कुल दूर होगी। तो आप इसे जरूर ट्राई करें। वीडियो जरा भी पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं।